हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने लीगल चैनल Soch Par Prahaar में। दोस्तों, हमें अपडेट होना बहुत ज़रूरी होता है। डेली नई नई चीज़ें आती हैं, उनकी नॉलेज होना हमें बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि कई बार नॉलेज की कमी के कारण भी हम मुसीबत में फंस जाते हैं। दोस्तों, आज मैं ऐसे सारे हस्बैंड के बारे में ये वीडियो बना रहा हूँ जिनके पास जो उनकी वाइफ होती है उनके लिए कोई प्रूफ नहीं होते। फॉर एग्जाम्पल, उसको पता है मेरी वाइफ एडल्ट्री में है, लेकिन उसके पास कोई प्रूफ नहीं है। फॉर एग्जाम्पल, उसको पता है कि उसकी वाइफ अच्छा कमाती है, नौकरी करती है, लेकिन उसके पास कोई प्रूफ नहीं है, और उसको पता है कि प्रूफ ना होने की वजह से उसको कोर्ट में नुकसान होगा, यानी कि वो साबित नहीं कर पाएगा कि उसकी इतनी इनकम है, वो साबित नहीं कर पाएगा वो एडल्ट्री में, और उसके ऊपर अनावश्यक रूप से मेंटेनेंस लग जाएगा जो कि न्यायोचित रूप में नहीं लगना चाहिए। अब इसके लिए जो हस्बैंड होता है वो कोशिश करता है कि मैं किसी तरह से इस चीज़ को कोर्ट के सामने लेकर के आऊँ। उसके लिए वो कई बार ऐसा रास्ता अपनाता है कि जो उसकी वाइफ होती है उसका पीछा करता है, ये जानने की कोशिश करता है कि वो कहाँ पर जाती है, कहाँ क्या काम करती है, या अगर एडल्ट्री में है तो किससे मिलती है। या फिर कई बार ऐसा होता है कि private detective agencies का सहारा लेता है, कोई जासूसी कंपनी हायर करता है और उसके पीछे किसी detective को लगाता है जो कि उसको सूचना देता है, उसको कोई वीडियो रिकॉर्डिंग देता है, कोई ऑडियो रिकॉर्डिंग देता है, उसके और कोई प्रूफ देता है कि देखो तुम्हारी वाइफ यहाँ पर काम करती है या फिर इस इस व्यक्ति से मिलती है और ऐसे ऐसे रिलेशनशिप में है। ऐसे ही दोस्तों ये मामला भी हाल ही का है। यहाँ पर एक पति ने अपनी पत्नी की जानकारी के लिए एक जासूस उसके पीछे लगवा दिया, एक detective कंपनी हायर करी और एक जासूस पीछे लगा दिया। लेकिन हुआ क्या कि जब वो महिला का पीछा कर रहा था तो महिला की नज़र उस पर पड़ गई, उसको पता चला कि कोई उसकी वीडियो रिकॉर्डिंग बना रहा है, उसने हाथ के हाथ उस जासूस को पकड़ लिया और मामला आ गया कोर्ट में। अब जब मामला कोर्ट के अंदर आया तो जो व्यक्ति किसी महिला का पीछा कर रहा है उसके ऊपर तो मुकदमा होना ही है, क्योंकि महिला का पीछा करना एक अपराध है। अब उसने पीछा किया तो महिला का पीछा करने के आरोप में उसके ऊपर एक मुकदमा कायम हुआ। लेकिन साथ ही साथ जो कोर्ट थी, कोर्ट ने कहा कि यह मुकदमा पति के ऊपर भी चलेगा, क्योंकि पति ने फिजिकल रूप में, शारीरिक रूप में उसका पीछा नहीं किया, लेकिन उसी ने तो detective Agency हायर करके उस जासूस को पीछे लगवाया। यानी जो व्यक्ति महिला का पीछा कर रहा था उसकी जो इंटेंशन और इरादा था वही इंटेंशन और इरादा पति का था। तो जब उस व्यक्ति पर मुकदमा बनता है तो फिर पति पर मुकदमा क्यों नहीं बनता? क्योंकि महिला का पीछा करने का अधिकार किसी को भी नहीं है। ये गलत है, चाहे मकसद कुछ भी हो, लेकिन इस प्रकार से आप उसकी जासूसी नहीं कर सकते, आप उसका पीछा नहीं कर सकते। अब पति ने यहाँ पर अपनी सेफ्टी में, अपने पक्ष में ये बात कही कि भाई जो उसने ये काम किया, उसकी जासूसी करवाई, वो पत्नी की सुरक्षा के लिए ही करवाई। लेकिन कोर्ट इस बात पर संतुष्ट नहीं हुआ। कोर्ट ने यह कहा कि ठीक है, मान लेते हैं कि आपने उसकी सुरक्षा के लिए कराई, तो फिर ये बात आपने अपनी पत्नी को क्यों नहीं बताई कि उसको किसी प्रकार का खतरा है, या फिर जब आप जासूसी करवा रहे थे तो इसके बारे में अपनी पत्नी से सहमति क्यों नहीं ली? तो आपकी बात कहीं चलती नहीं है। तो जो पति की दलील थी इसको कोर्ट ने मानने से बिल्कुल इनकार कर दिया, यानी इस बात को नहीं माना गया। और दोस्तों देखिए, यहाँ पर पति के ऊपर एक मुकदमा ये अननेसेसरी हो गया। अब थोड़ा सा दोस्तों अलग एंगल से बात करते हैं, ये मुकदमा हुआ क्यों? क्योंकि पति ने detective Agency लगा करके, एक जासूस लगा करके ये जानने की कोशिश करी और वो जासूस पकड़ा गया। मेन चीज है, पकड़ा गया।
पकड़ा गया इसलिए मुकदमा हो गया। अब आप सोचो अगर वो पकड़ा ना जाता तो वहीं से वहीं वीडियो बना कर ले जाता और पत्नी को पता ही ना चलता, तो कुछ भी नहीं होता। लेकिन वो पकड़ा गया। अब पकड़ा गया, देखो चोर तो वही है जो पकड़ा गया चोरी करते हुए, जो भाग गया, जो पकड़ा ही नहीं गया वो चोर नहीं है। लेकिन दोस्तों महिला का पीछा करना अपराध ही है। तो जो पति अभी इस समय पे Detective Agencies को हायर करने की सोच रहे हैं या इस प्रकार की जो है इंक्वायरीज निकालने की सोच रहे हैं या पीछा करने की सोच रहे हैं, उनको इससे थोड़ा सीखना चाहिए कि ऐसा ना हो कि लेने के देने पड़ जाए। तो वही चीज़ है दोस्तों, प्रैक्टिकली क्या चीज़ सही है क्या चीज़ नहीं है, आपको सोच समझ के ही चलना है। ये ना हो कि मिला तो थोड़ा सा और खो दिया बहुत कुछ, तो वो गड़बड़ हो जाएगा फिर। तो इसलिए सोच समझ के विचार करो कि आपको Detective Agency को हायर करना है नहीं करना, या उसकी इंक्वायरी निकालने के लिए आपको और क्या कर सकते हो लीगल वे में, उस पर भी आप विचार कर सकते हैं। लेकिन ये जासूस हायर करना, Detective Agency को हायर करना इंक्वायरीज निकालने के लिए, ये कल को आपको फंसा भी सकता है। तो ये जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देना चाह रहा था। बाकी आपने थंबनेल पे ये जो न्यूज़ है इसको पढ़ लिया होगा, मैंने भी अभी हाल ही में न्यूज़ पढ़ी तो मुझे लगा इस पर आपके लिए एक वीडियो बनाना चाहिए। तो चलिए दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप इससे काफ़ी कुछ समझे होंगे। आज के इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ मैं आपसे फिर मिलता हूँ। तब तक के लिए good bye and thank you for watching. Take care.